आज हम रघुवंश महाकाव्य के द्वितीय सर्ग के क्रमशः नब्बे पद्य का अध्ययन करेंगे, जो इस प्रकार से है। विसृष्ट पाशर्व अनुचरस्य तस्य पाशर्व द्रुमा पाशभृता समस्ये उदीर्ये मासु रिवो उन्मादा आलोक शब्दम वयसाम विरावय। प्रस्तुत पद्य में राजा दिलीप की तुलना वरुण देवता से की गई है। वैदिक साहित्य में वरुण देव का अनुपम महत्व है। वे सत्य के देवता थे और वे चाहते थे कि प्रजा के लोग उनके अच्छे नियमों का पालन करें। उन वरुण देव की जय जयकार भी होती थी। यहाँ राजा को वरुण देवता के समान माना गया है। विसृष्ट पाशर्व अनुचरस्य, अपने सभी निजी सेवकों को लौटा देने वाले, अर्थात पाशर्वव्रती सेवकों का परित्याग करने वाले, पास भ्रता समस्य वरुण के समान, तस्य उस राजा के पाशर्व द्रुमा पास वाले सभी जो वृक्ष हैं, जो समीपवर्ती वृक्ष हैं, उन्मादा नाम मदमस्त वयसाम पक्षियों की विराय यानी ध्वनियों से आलोक शब्दम उदीर्यमा स्वा यानी जय जयकार की ध्वनि बोल रहे थे, इव ऐसा प्रतीत हो रहा था। अर्थात राजा दिलीप ने अपने अनुचरों का, अपने सेवकों का परित्याग कर रखा था, किंतु फिर भी वे वरुण के समान दिखाई दे रहे थे। उस समय पाशर्वव्रती वृक्षों के द्वारा जो उन्मत्त पक्षी हैं उनकी आवाज़ के बहाने राजा की जय जयकार कर रहे हैं। अर्थात जिस प्रकार से अनुचर सेवक अपने स्वामी की जय जयकार करते हैं, उसी प्रकार से वन के पार्श्ववर्ती वृक्ष भी पक्षियों की आवाज़ के बहाने जय जयकार कर रहे हैं, राजा की जय बोल रहे हैं। इससे राजा का वरुण देवता के समान प्रभावशाली होने का अनुमान किया जा सकता है। इस प्रकार से राजा सुशोभित हो रहे हैं। अगला जो दसवां पद्य है, वो इस प्रकार से है। मरुत प्रयुक्ताश्च मरुत सखाभम तमर्चे मारा धबित अवर्तमानम अवाकिरण बाल लता प्रसूनैर आचार्य लाजेर इव पौर कन्या। राजा दिलीप नंदिनी को वन में विचरण कराने के लिए उसके साथ ही वन में विचरण कर रहे हैं। मार्ग में लताओं पर पुष्प विकसित हो रहे हैं और जब हवा चलती है तो वे फूल, वे पुष्प उड़ उड़ कर राजा पर गिरते हैं। उस समय ऐसा लगता है कि मानो राजा के स्वागत में चावल के खिले वनवासिनी बिखेर रहे हैं। इस प्रकार से राजा प्रतीत हो रहे हैं। मरुत प्रयुक्ता वायु के द्वारा कंपित बाल लता, छोटी छोटी लताएँ, मरुत सखाभम वायु के मित्र अग्नि के समान आरातम पास में अभिवर्तमानम विद्यमान स्थित अर्चम तम अर्चम तम यानी पूज्य पूजनीय पौर कन्या पूर्ववासियों की जो बालाएँ हैं, अर्थात नगर की जो कन्याएँ हैं, वे आचार्य लाजई मांगलिक खीलों के द्वारा इव यानी मानो प्रसूनई अवाकिरण पुष्प बरसा रही हैं। अर्थात जब राजा नगर में आगमन और प्रस्थान करते थे तो नगर की कन्याएँ राजा पर खीलों की वर्षा करके उसकी मंगल कामनाएँ करती थी। यहाँ जंगल में राजा दिलीप के विचरण के समय ले बाल लताओं के द्वारा उस राजा पर पुष्प वर्षा से मंगल कामना को अभिव्यक्त कर रही हैं। वस्तुतः राजा दिलीप अग्नि के समान तेजस्वी हैं। अतएव अग्नि के मित्र वायु के द्वारा प्रेरित किए जाने से वे बाल लताएँ उस राजा पर पुष्प वर्षा सी कर रही थी। इससे ऐसा लगता है कि मानो मंद मंद पवन चल रही है, जो राजा के विचरण की दृष्टि से सर्वथा अनुकूल है और वो जो वृक्ष जो पुष्प वर्षा कर रहे हैं, वो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो जो लत, जो नगर की जो कन्याएँ हैं, वे राजा पर पुष्प वर्षा कर रही हो। इस प्रकार से इसमें श्लोक में वृक्षों के द्वारा राजा का अभिनंदन किया गया है। इस प्रकार का वर्णन इसमें किया है। धन्यवाद।